1,500 रुपे के बजट में बहुत competition है यार TWS में बट आज मेरे पास में है ये bold Astra So let's see कि क्या ये इसके competitor को टक कर दे पाता है या नहीं इसके box में आपको वही basic से कागजाद देखने के लिए मिल जाते है कुछ ear tips देखने के लिए मिल जाते है And finally ये है हमारा TWS So सबसे पहले इसका design Not so boring design I mean सच बता रहा हूँ यार कई दिनों बाद मेरे को इता cool design देखने के लिए मिला है मेरे पास में इसका white color है But ये black color में भी आता है And इसके case के अंदर ये जो light जलती है वो इसको बहुत ज़्यादा cool vibe देती है Especially अगर आप gamer हो देन आपको for sure इसका design पसंद आएगा And gaming करते हैं तो बता दू इसके अंदर आपको 45 millisecond की low latency मिलती है Yeah मुझे नहीं है काफी ज़्यादा light weight लग रहे थे So इसका weight check करने के लिए मैं इसका weight किया So पता चला ये केवल 8 gram के है And इत्ते कम weight के अंदर और इत्ते छोटे size के अंदर 13 mm के drivers implement करना It's amazing इसका connectivity भी fast है just because of Bluetooth version 5.3 Like जैसे ही case खुलोगे ये automatically connect हो जाएंगे अब ना सबसे main चीज़ पर आते तो इसके अंदर ना मैंने कई सारे अलग अलग तरीके के sound सुने And यार इसका आना base थोड़ा सा ज्यादा है So if you are base lover आपको थोड़ा punchy base पसंदे Then आपको definitely ये पसंद आएंगे Now अगर quality की बात करो Then इसके अंदर आपको quad mic का support देखने के लिए मिलता है with ENC So quality काफी सही आ जाती है Like even अगर आप public place में भी हो तो भी काफी सही आती है But हाँ अगर आप बहुत ज़्यादा crowded places में हो तो इससे ज़्यादा कुछ expect मत करना So अब आप आपकी हर दिल अजीज से घंटों तक बात कर सकते हो Because इसका material and design कुछ इस तरीके का है कि लंबे समय तक भी रहेगा तो एक कान में pain create नहीं करता Also अगर आपको फुल के sweat से कोई भी problem नहीं होगी So अगर conclusion की बात करू तो अगर आपको 1500 रुपे के budget में एक अच्छे TWS चाहिए And gaming के लिए चाहिए Then definitely आप इसको ले सकते हो Also अगर आपको थोड़ा सा punchy base पसंदे बहुत जादा base lover हो तो आपको definitely इसको try करना चाहिए